स्वागत है आपका आपके अपने ही यूट्यूब चैनल मार्केट के मार्केट कमांडो में। और आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करेंगे कि ग्लोबली क्या अपडेट है। सबसे पहले हम देखेंगे कि ग्लोबल का क्या अपडेट है। तो यहाँ आप देख रहे होंगे कि ये ग्लोबल अपडेट आपको दिख रहा है। और ग्लोबल अपडेट में सबसे पहले हम देखेंगे कि US future lower after a close in green, मतलब काफी ज्यादा हाई होने के बाद थोड़ा बहुत वो नीचे आया। उसके बाद का न्यूज है यूएस मार्केट। हमने देखा कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन में किस प्रकार से ग्लोबली मार्केट के अंदर एक शार्प अपट्रेंड देखने को मिला है। ओवरऑल सभी मार्केट देखे, यूरोपियन, एशियन या फिर अमेरिकन बाजार, तो सभी मार्केट अपट्रेंड में दिखा। और एशियन मार्केट जो ग्लोबल क्लोज को देख रहे हैं, हैंगसेंग भी हमने देखा कि अब अब 2.5% के ऊपर ट्रेड कर रहा है। और एसजीएक्स निफ्टी का इंडिकेशन भी गैप अप है। तो ओवरऑल जो अपना मार्केट है वो गैप अप ओपनिंग दे सकता है। इसके बाद हम देखेंगे दूसरी न्यूज, ग्लोबल अपडेट हमने आपको यहाँ कहा, यहाँ देखेंगे तो ग्लोबल मार्केट लगभग सभी अप ट्रेंड में है। यहाँ नैस्डैक देखेंगे तो मोर देन 2.68%, यूरोपियन मार्केट को देखें तो ये सभी ग्रीन में है, एशियन मार्केट देखें तो सभी ग्रीन में ट्रेड हो रहा है। कल हमने अमेरिकन जीडीपी डाटा देखा, जीडीपी डाटा जहां जीडीपी डाटा लो था उसके बाद भी मार्केट जो है स्ट्रॉन्ग रिएक्ट करते हुए दिखा है। तो इसका मतलब ये है सिंपली कि जब बैड न्यूज को भी मार्केट रिएक्ट बैड वे में नहीं दे, अगर ऊपर की तरफ ट्रेंड करे, इसका मतलब ये है कि जो बॉटम बनना था वो बॉटम बन चुका है। अब मार्केट जो है अप ट्रेंड में ट्रेड होते हुए दिख सकता है, राइट। अब इसके बाद यहाँ आप देखेंगे कि बैंक निफ्टी का ये कल का ट्रेड आप देखेंगे बैंक निफ्टी का। और आज का मेरा मानना है कि H D F C bank out perform हो सकता है और दूसरा आईसीआईसीआई बैंक, ये दो स्टॉक है जो मेरा पर्सनली बेट रहने वाला है। वहीं अगर आप देखेंगे निफ्टी के अंदर तो निफ्टी में हमने कल देखा था कि जो ये यहाँ आप देखेंगे स्टील सेक्टर में एक जो डाउन ट्रेंड दिखा था, डाउन ट्रेंड के बाद एक शार्प रैली देखने को मिला और बैंकिंग सेक्टर सपोर्टिव था। तो मेरा पर्सनली मानना है कि आज भी थोड़ा बहुत IT sector में आपको अप ट्रेंड दिख सकता है और स्टील थोड़ा पॉज भी रहेगा तो बैंकिंग सेक्टर में काफी तेजी दिख सकता है। उसके बाद हम चार्ट को, चार्ट को देखेंगे। ये निफ्टी का चार्ट है, निफ्टी के चार्ट को आप देखेंगे तो यहाँ से आपको मैं बताऊं, ये, ये अभी आपको मैं दिखाऊं, ये एक ब्रेकआउट कल के ट्रेडिंग सेशन में यहाँ का क्लोजिंग है और पर्सनली मेरा टारगेट है कि सोलह हजार तीन सौ सिक्सटीन थ्री हंड्रेड तक के लेवल आपको इंट्राडे में दिख सकता है। बात रही स्टॉप लॉस की, तो ये वाला जो लेवल है छह सौ अड़सठ के आसपास के स्टॉप लॉस को यहाँ पे फॉलो करना है। रिस्क बहुत कम और रिवार्ड आज के, आज के मार्केट में ज्यादा है। वही हम बैंक निफ्टी के लेवल को देखें तो बैंक निफ्टी कंटिन्यूअस जो है कंसोलिडेशन देखेंगे, पिछले दो तीन दिन से इसी प्राइस के आसपास कंसोलिडेट होते हुए दिख रहा था। यहाँ आप देखेंगे यहाँ कंसोलिडेट होते हुए दिख रहा था, उसके बाद इसने इस लेवल को ब्रेक किया, यहाँ तक के लोज बनाए और ठीक इसी लोज से ये अगेन एक अपट्रेंड दिया है। और टेक्निकली देखेंगे तो ये एक ब्रेकआउट के पास ट्रेड है और यहाँ ये ये लेवल आपको दिख रहा होगा, ये एक ब्रेकआउट लेवल है। पहला टारगेट हमारा पैंतीस छः सौ होगा और दूसरा टारगेट हमारा ये लेवल का छत्तीस हजार का होगा। और इस समय इस लेवल पे जो स्टॉप लॉस लेके चल रहा है चौंतीस सात सौ पचास के नीचे के स्टॉप लॉस को, एस एल चौंतीस सात सौ पचास, टारगेट पैंतीस छः सौ। ये बैंक निफ्टी के अंदर इजीली दिखेगा, तो आप पैंतीस पाँच सौ के कॉल में आप आज के ट्रेडिंग सेशन में काम कर सकते हैं। I hope कि ये एपिसोड आपके लिए इंफॉर्मेटिव रहा होगा। और इससे पहले कि ये एपिसोड खत्म करें, एक चीज मैं और आपको दिखा दूं, ये ओपन इंटरेस्ट है। देखेंगे बैंक निफ्टी का सपोर्ट डाटा मैं आपको दिखाऊं, ये ये आप देख रहे होंगे लगभग ये पैंतीस हजार के आसपास का जो डाटा है वो स्ट्रॉन्ग परफॉर्म करने वाला है। जब तक पैंतीस हजार को सपोर्ट करता है तो पैंतीस छः सौ, पैंतीस आठ सौ तक के इजीली आपको लेवल्स दिख सकते हैं। वहीं अगर हम निफ्टी में बात करें तो ये नेक्स्ट एक्सपायरी का मैं आपको दिखाऊं तो हाँ, थोड़ा बहुत शायद डेटा का इशू हो रहा है। तो निफ्टी में भी आप देखेंगे तो सोलह दो सौ का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, उसके ऊपर अगर मार्केट जाती है तो सोलह चार सौ तक के इजीली लेवल आपको दिख सकते हैं।